तो अब बात करेंगे मुजफरपूर जिले के सक्रा प्रखंद स्थित हरलोचनपूर पंचायत का जहां पंचायत के वाड नमबर 15 में हो रहे नाला नर्मान को लेकर ग्रामनों ने अक्रोश जताया है साथी ग्रामनों ने मुख्या पती प्रभात कुमार पर मानक के अनुसार कारें नहीं करवाने का आरोप लगाया है और सरकार से कारवाई की भी मांकी है तो वहीं पंचायत के सरपंच विजय कुमार समेत दरजनों ग्रामनों ने नाला निर्मान में गुनवत्ता विहीन समागरी इस्तिमाल का अरोप लगाया है चलता है गुट वाजी और जिकना भी गुट का लोग है यह सब करते रहते हैं तो जब भी हुआ है कार हुआ है जनता हमको खोजी है हम वहां पे जा करके और इस चीज को हम दिरोध किये हैं लेकिन इस पर कोई शुरवाई नहीं हुआ और हमारे मुखिया पती द्वारा वो अ विधान देगे उसे चुप्पूच लेना देना कोई प्रवाब नहीं पर रहा है इसमें हम तो कहेंगे जो सारा अगर इतना मनुवल बरहा हुआ है तो वीभाग की जहसे बहुत वड़ी समस्या है घरवडी का इस मामले में कहा कहा से कहती है पीसी सी सरक में से आनन फानन मे कि अधलाई किया गया उजरका गिट्टी जो हम देखे भी नहीं थे और इस यहीं मुख्या के डीजन में उजरका गिट्टी देख रहे हैं और उजला हुआ बालु जो गंडक से बालु आता है उस परकार मिट्टी के तोड़ा बालु लगती है वो उससे जो है से सरक निर्मा किया गया था हमने जब सरक निर्मान हो रहा था 11 नंबर में और 10 में और 12 में हुई है तिंस सरक निर्मान हुई है जिसमें